Audio Jungle.
ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। एक बार फिर से हम अहम खबरों को लेकर आए। मोदी है तो मुमकिन है का नारा लगाने वाले मोदी भक्तों के सामने और पूरे देश की आवाम के सामने कई सारे बातें खुलकर आ रही है। रैम्बो की तरह बालाकोट में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले और 300 लाशें गिनकर वापस आने वाले को अगर कोई दलील पूछता है तो देशद्रोही गद्दार कहा जाता है। पुलवामा में आरडीएक्स कैसे पहुंचा, अगर ये सवाल किया जाए तो आपको पाकिस्तान बेचने की तैयारी की जाती है। ईमानदारी से अगर मोदी पर भरोसा करने वाली जनता अपनी आंखों से देख रही है कि देश कितना सुरक्षित हाथों में है। पिछले 4 दिन से AN-32 तैयारा गायब है और अब तक हाथ नहीं लगाया, अब तक कोई खबर नहीं, तहकीक जारी है। सबसे पहले देश रिकॉर्ड ब्रेक मियार पर पहुंचा है बेरोजगारी में। कहते हैं पिछले 40 सालों में बेरोजगारी सबसे ज्यादा बढ़ी है तो इसी मोदी हुकूमत में। मर्द औरत समानता के मामले में भी दुनिया के सबसे नीचे नंबर पर पहुंचा है भारत देश। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि ग्लोबल खवातीन मस-, मसाबात इंडेक्स में भारत 95 नंबर पर जाकर पहुंचा है, यानी कि एक सौ उनतीस मुल्कों में 95 नंबर पर भारत पहुंचा हुआ है। यानी कि भारत तरक्की याफ्ता मुल्कों में जाने के बजाय नीचे गरीबी की तरफ जा रहा है। कुल एक, एक सौ, एक सौ उनतीस मुल्कों में से 95 नंबर पर आता है, मतलब रवांडा, घाना, भूटान से भी पिछले नंबर पर भारत है, क्योंकि मोदी है तो मुमकिन है। सबसे अहम खबर, बालाकोट हमले के वक्त 300 से भी ज्यादा मोबाइल नेटवर्क जारी थे, इसका इल्म भारतीय सेना को था, पर पिछले 4 दिनों से गायब 132 जोरहाट हवाई अड्डे से प्रवास करने के बाद तैयारे ने राबता खो दिया। डिफेंस मिनिस्टर का ने बताया कि विंग कमांडर के साथ कुल 13 अफसरान इस पर सवार थे जो पूरे के पूरे गायब हैं, अब तक उनका कोई पता नहीं लगा। ए AN-32 की तलाश करने के लिए सुखोई 30, सी 130 और एयरफोर्स की जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है। वाज़ेह रहे कि इससे पहले भी AN-32 इसी तरह से गायब हुआ था, उस पर तो 29 सवार मौ-, उस मौजूद थे और पूरे के पूरे गायब थे। कई तहकीकी, अ, इस पर कमेटी बनाई गई, लेकिन कुछ भी हाथ नहीं लगा और आखिरकार उस फाइल को बंद कर दिया गया।
जैसे हम सभी जानते हैं कि मोदी सरकार के अक्सर नेताओं की डिग्रियाँ फर्जी हैं। यहाँ तक कि खुद मोदी की डिग्री भी फर्जी है। मोदी सिर्फ़ बारहवीं तक पढ़े हैं और इन्हें डिग्री हासिल करने वाला शख्स बताया गया था और इनके करीबी, खास करीबी स्मृति ईरानी की डिग्री भी फर्जी थी। मामला तो सभी जानते हैं कि कैसे फर्जी थी। यानी कि ये जो फर्जीवाड़ा है मोदी हुकूमत के अंदर, इसी तरह से एक और मोदी सरकार के एचआरडी मिनिस्टर रमेश निशंक की डॉक्टरेट भी आखिर फर्जी निकली है। रमेश निशंक के पास एक नहीं दो दो डिग्रियाँ लिए हुए हैं और ऐसे यूनिवर्सिटी से, यानी कि श्रीलंका की किसी यूनिवर्सिटी से उन्होंने डिग्री हासिल की है जो ग्रांटेड नहीं और अनरजिस्टर्ड ही अनरजिस्टर्ड है। रमेश निशंक अपने अनाप शनाप बयानों के लिए भी काफ़ी मशहूर है। इन्होंने कहा था अपने बयानों में पिछले कि साइंस तो ज्योतिषी के सामने ज़ीरो है, बिल्कुल बोना है, कोई हैसियत नहीं है। यानी कि इतना बड़ा ज्योतिष है कि वो साइंस के सामने बिल्कुल ज़ीरो है। एक और बयान में ये यही भारत के इस महान नेता ने जो बयान दिया था कि एक लाख साल पहले कश्यप ऋषि ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था। अब बताओ कि देश तरक्की के बजाय अगर नीचे जा रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है? गरीबी के फहरिस्त में जा रहा है, किसे जिम्मेदार ठहराया जाए, जबकि देश की जनता ने भी इसी तरह के नेताओं को जनादेश दिया है। खैर, हम हर रोज इसी तरह की खबरों को लेकर आपके सामने आते रहेंगे। देखते रहिए ITTEHAD NEWS. अल्लाह हाफिज।